हेलो दोस्तों, मैं विकास, आप सभी का हमारे चैनल में स्वागत है। आज का वीडियो है एलजी का 32 इंच एलईडी टीवी, जिसके डिस्प्ले पे इस तरह से आप देख सकते हैं डॉट डॉट का निशान दे रहा है, यानी कि इसका जो डिस्प्ले पे पिक्चर बन रहा है वह थोड़ा अंधेरा टाइप में बन रहा है और बीच में यहाँ पे देख सकते हैं वाइट कलर का डॉट डॉट दिख रहा है और पिक्चर भी फुल क्लियर नहीं दिख रहा है, यानी इसका जो ब्राइटनेस है वह नहीं मिल पा रहा है। तो इस प्रॉब्लम को आप किस तरह से सॉल्व कर सकते हैं यह जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
Welcome to my channel Prem Electronics. Subscribe and press bell icon.
तो यहाँ पे आप इसका पावर सप्लाई और मदरबोर्ड देख सकते हैं। यह LED TV smart LED TV है। तो यहाँ पे इसका बोर्ड भी देख सकते हैं और पावर सप्लाई भी देख सकते हैं। तो यहाँ पे जो इसका स्केलर है यह टिकॉन बोर्ड से आधारित है और इस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए इसका पैनल ओपन करना होगा। तो उसके लिए हमको यह सब ऊपर ओपन करना होगा, यानी कि यह जो स्पीकर है और इसका जो कवर है स्केलर का उसको ओपन कर लेना है। और यहाँ पे साइड में चारों तरफ आपको इस तरह से स्क्रू मिल जाएगा, तो इस स्क्रू को भी ओपन कर लेना है। इसका जो हड्डी कवर है पैनल का, यह स्क्रू इसका चारों तरफ से खोल लेना है। खोलने के बाद आपको पैनल ओपन कर लेना है और रिफ्लेक्टर भी। तो इसका जो एलईडी का रिफ्लेक्टर है यह देख सकते हैं सब उचर के नीचे गिरा पड़ा है, इसलिए यह डॉट का प्रॉब्लम दिख रहा था। तो हम एक बार ऐसे ही इसको चला के दिखाते हैं आपको। तो यहाँ पे देख सकते हैं यह जो इसका प्रकाश बन रहा है वह चारों तरफ से बन रहा है, इसीलिए वह सामने की तरफ से यह डॉट का प्रॉब्लम दे रहा था। तो इसका जो एलईडी का रिफ्लेक्टर है उसको लगाने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं दोनों का प्रभाव, यानी कि जिस पे रिफ्लेक्टर लगा है वह सामने से इसका एलईडी का इफेक्ट नहीं दिख रहा है और साइड से दिख रहा है। तो इसको क्या करेंगे आप, कोई भी सुपर ग्लू से इस तरह से आपको इसके तीन खाने दिए हैं, तीनों खानों में इसको भर लेना है सुपर ग्लू को। और इसको ज़्यादा यूज भी नहीं करना है, यानी कि ये जो सुपर ग्लू है इसको ज़्यादा नहीं लगाना है। और रिफ्लेक्टर का तीन खूंटी टाइप में दिया रहेगा, तो वह जो उसमें लगा के इसको प्रेस कर देना है, यानी कि यह उसके जो खांचा है उसमें बैठ जाएगा और यह चिपक जाएगा। चिपकने के बाद यह आपको कुछ टाइम ऐसे ही छोड़ देना है। यह जब सूख जाएगा और उसको एक बार इसको हिला के देख लेना है कि यह कोई ओपन तो नहीं हो रहा है, यानी हिल तो नहीं रहा है। तो एक बार हम सारे रिफ्लेक्टर को लगा के एक बार फिर से पावर देते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं यह अब पहले से अच्छा प्रकाश दे रहा है और चारों तरफ से दे रहा है, जबकि यह सामने से नहीं दे रहा है।
यानी कि अब यह जो प्रॉब्लम था हमारा वह सॉल्व हो जाना चाहिए। आप हमसे टेलीग्राम, इंस्टाग्राम, फेसबुक से भी ज्वाइन हो सकते हैं। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ से आप हमसे डायरेक्टली ज्वाइन हो सकते हैं। तो इसका जो ऊपर का रिफ्लेक्टर सीट था उसको लगाने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं अब डॉट डॉट का निशान नहीं दे रहा है। तो यहाँ पे देख सकते हैं यह बिल्कुल ओके हो चुका है। तो इसका पैनल भी लगा के एक बार हम आपको पिक्चर भी दिखा देते हैं। ऐसे ही ट्रिक के लिए आप हमारे चैनल पे बने रहें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो यहाँ पे देख सकते हैं पिक्चर ओके हो गया है और डॉट डॉट का जो निशान था वह भी हमारा सॉल्व हो चुका है। आप हमसे टेलीग्राम, इंस्टाग्राम, फेसबुक से भी ज्वाइन हो सकते हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। लास्ट तक वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you दोस्तों।